तो हेलो फ्रेंड्स, अभी मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो देखी है कि ये न्यूज़ फेक है और ये सब दो तीन दिन से राजवीर जी एक्टिव नहीं है यूट्यूब पर, इंस्टा पे, कहीं भी। तो सबने ये फेक न्यूज़ फैला दी है कि राजवीर जी का एक्सीडेंट हो गया है, राजवीर जी का ये हो गया है। आप खुद सोचो, एक बार दिमाग से सोचो, अगर राजवीर जी का कुछ भी होता, कुछ भी मतलब उनकी पूरी लाइफ ना यूट्यूब पर है, अगर राजवीर जी का कुछ भी होता तो कहीं ना कहीं से ना प्रूफ ऐसा इकट्ठा होता कि हाँ सब मान जाते कि हाँ ये राजवीर जी का ऐसा एक्सीडेंट हुआ है। ना तो राजवीर जी की उसमें कोई फेस दिखाया गया है कहीं भी, और जबकि एक्सीडेंट का नाम तो समझ लो ऐसे पानी की तरह फैलता है, फोटो से कुछ नहीं होता, फोटो पे आप कुछ भी एडिटिंग करके लगा सकते हो, ठीक है, और किसी चीज़ की भी एडिटिंग कर दो, मेकअप की कर दो, एक्सीडेंट की कर दो, किसी की भी कर दो, तो वहाँ पे कोई ऐसा प्रूफ नहीं है, ना कोई पिक्चर है, ना कोई किसी से अपडेट आई है, ना किसी ने। आप एक बात बताओ, तीन तारीख का बोल रही है, तीन तारीख से लेके आज छः तारीख हो गई है, ठीक है, पाँच छः तारीख के जो भी आज मैंने तो तारीख भी नहीं देखी, कल से मेरा दिमाग इतना ख़राब हो रहा है कि पाँच छः तारीख होगी तो यार आप खुद सोचो, तीन तारीख का एक्सीडेंट किसी इंसान का हुआ है, चार हो गई, पाँच हो गई, तो एक तो फोटो लीक होती, अंतिम संस्कार की होती या एक्सीडेंट की होती या हॉस्पिटल की होती, कहीं की भी होती, एक वीडियो तो जरूर, एक वीडियो फोटो तो जरूर जरूर होती। मतलब आप लोग दिमाग से क्यों नहीं सोचते हो, किसी की भी फेक न्यूज़ बना देते हो। अगर वो एक्टिव नहीं है, चलो मैं मानती हूँ कि कुछ हुआ होगा, मैं ये नहीं कह रही कि कुछ नहीं हुआ, कुछ हुआ होगा, तो फिर भी इतना बड़ा आप किसी को इतना गलत गलत किसी के लिए मत बनाओ। और सच में बहुत गलत बात है, अगर उनकी फैमिली ये सब चीज़ देख रही होगी तो बहुत दुख भी हो रहा होगा। और मैं सच में यही कह रही हूँ, भगवान ये झूठ हो न्यूज़, बस ये बिल्कुल झूठ हो, ना तो राजवीर जी को कुछ हुआ हो, ना ये सब कुछ हुआ हो। और जिसने ये फेक न्यूज़ सबसे पहले जिसने उड़ाई, मैं तो कहूँ भगवान उसका अकाउंट ही बंद हो जाए। जो किसी के लिए इतना गलत बोल सकता है ना, तो उसका अकाउंट ही बंद हो जाए, क्योंकि वो अपने अकाउंट से इतनी गलत फेक न्यूज़ उड़ा रहा है और वो न्यूज़ एक ने फैलाई और वो सब के वाईटी पे, सब के वाईटी पे देख लो कितना गलत है। मतलब किसी के लिए तुम इतना गलत कैसा सोच सकते हो यार। अगर बंदा सामने नहीं आ रहा है तो आप लोग इतना गलत मत उड़ाओ ना, उसकी खबर इतनी गलत नहीं बनानी चाहिए। बस आ, मैंने जब वो एक वीडियो देखी है कि भाई अगर राजवीर जी का एक्सीडेंट होता है या कुछ भी होता, जब उनकी पूरी लाइफ वाईटी पे है तो एक्सीडेंट की क्यों नहीं आती, घर से कोई अपडेट आती है, कहीं से कुछ तो आता, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। तो प्लीज़ आप लोग भी यही प्रे करो कि ये सब न्यूज़ झूठ हो। और मैं तो बस यही कह रही भगवान ये सब झूठ हो, क्योंकि सोच सोच के मुझे ही इतना अजीब सा लग रहा है। तो सोचो आप लोग इतने बेशरम कैसे हो सकते हो कि मतलब अपने चैनल को चमकाने के लिए, अपने एक सब्सक्राइबर के लिए, अपनी व्यूज़ के लिए इतना गंदा तुम किसी के लिए बोल रहे हो। आप अपने दिल से सोचो ना, अगर आपके साथ ऐसा सब कुछ सच में हो जाए तो आप लोगों को क्या फील होगा, क्या सब सोचोगे, आपके मन में क्या चलेगा।
सिर्फ ये अपने चंद व्यूज़ के लिए, चैनलों के लिए ये सब फैलाना बंद करो। जब राजीव जी के घर से कोई अपडेट आती है तो आप चलो बोल सकते हो, अपना शौक मना सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, बट उससे पहले आप कुछ भी मत करो। और मैं भगवान से ये बस यही प्रे कर रही हूँ, मेरी माता रानी, मेरी वैष्णो माता रानी, कि ये न्यूज़ बिल्कुल झूठ हो और जो फैलाने वाला ना उनके मुंह पे माता रानी ऐसा तमाचा मार कि गलत न्यूज़ कभी मत फैलाओ किसी के लिए। तो प्लीज़ मेरे, मैं तो बस यही कहना चाहूँगी कि इसको यहीं रोक दो। अगर जब तक उनके घर से कोई अपडेट नहीं आती तब तक आप चुप हो जाओ, कोई कुछ भी मत फैलाओ न्यूज़। बहुत दुख वाली न्यूज़ है, इसलिए मत फैलाओ। ये किसी की ज़िंदगी मौत का सवाल है, आप किसी को जीते जी को मार रहे हो, मत मारो। अपनी यूट्यूब चमकान है, बहुत कंटेंट है यार, कहीं भी निकल जाओ रोड पे कोई भी मिल जाएगा तुम्हें कंटेंट देने वाला, बट किसी के साथ ऐसा मत करो। तो बस मैं यही कहूँगी कि स्टॉप करो इस वीडियो को, स्टॉप करो इस न्यूज़ को, और आप अपना पर्सनल कोई कंटेंट लाओ प्लीज़, किसी और के नाम पे अपना व्यूज़ और चैनल मत चमकाओ। बस thank you, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।